हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब। आज हम बना रहे हैं socks से फूल। अब आप कहेंगे कि socks के फूल कैसे होते हैं, तो ये मैं मैंने बहुत साल पहले एक पेंटिंग बनाई थी, उसमें लगाए थे। तो अभी मैं एक दिन गई थी मार्केट, तो मुझे ये दिख गई, तो मैं लेके आई हूँ। इनसे भी मैं देखती हूँ कहाँ डेकोरेट करूँगी। अभी तो मैं जो लेके आई थी इससे मैं बना रही हूँ। और पायल को मैंने एक अलग वर्क दे रखा है करने के लिए, वो पेपर के छोटे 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 रोल बना रही है, मतलब डंडियाँ बना रही है पेपर की। तो इस तरह पत्तियाँ बनती हैं पहले इसकी। और ये कैसा मटेरियल आता है अभी मैं दिखाऊंगी आपको भी, क्योंकि ये क्लिप तो मैं जब मैं बनाने बनाने शुरू कर दिया मैंने ये, तब मैंने मेरे याद आया कि चलो वीडियो बना लेते हैं। तो ये अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि इनका मटेरियल कैसा आता है। इनका मटेरियल आपको किसी भी शॉप पे मिल जाएगा। इस तरह ये गोल्डन कलर का तो वायर आता है, और ये ऐसा जो मैंने अभी आपको दिखाया ये socks होती हैं छोटी छोटी सी, बहुत ही पतला सा कपड़ा होता है, खिंचता है, मतलब स्ट्रेचेबल होता है। तो ऐसे तार को ना किसी बोतल वगैरह पर लगा के गोल गोल मोड़ लेते हैं, पत्ती की शेप दे देते हैं। चाहे तो आप गोल पत्ती बना सकते हैं, लंबी भी बना सकते हैं। इसमें हमें करना क्या होता है, ये इस तरह का कपड़ा होता है, देखो इसे रखेंगे कपड़े के अंदर जो हमने पत्ती बनाई है तार को, और इसको ऐसा अच्छे से पकड़ लेंगे और ऐसे पकड़ के यहाँ से, और हम इसे धागे से इसको अच्छे से बांध देंगे। ये जो गोल्डन तार पड़ा है ये आता है दो रुपये का एक तार, और ये जो socks आती हैं ये पंद्रह रुपये की दस आती हैं शायद। बहुत छोटी छोटी सी होती हैं, एक socks में से चार पत्ती बनती हैं बस, चार या बहुत छोटी बनाओगे तो पांच बन जाएंगी। तो इस तरह मैंने कितने ही कलर की हैं बना के रख लिए हैं। अभी मैं इनसे फ्लावर बनाऊंगी, लेकिन मैं पहले सारी पत्तियां बना के रख रही हूँ। देखो ये socks पर बची हुई हैं मेरे पास अभी, और ये जो बीट्स हैं ये फूल के बीच में लगेंगे, इन्हें पराग भी कह सकते हैं, पराग की तरह यूज करेंगे। तो देखो इस तरह का फ्लावर बनता है। ये मैंने अभी एक बनाया है, अभी मैं दूसरा आपको बना के दिखाऊंगी कि कैसे बनाना होता है। तो ये पराग जो हैं इनको हम हाथ में पकड़ लेंगे इस तरह, और एक धागा लेंगे, धागे में इसको इस तरह थोड़ा लंबा करने के लिए कि आराम से पकड़ पाएँ, और फूल में अगर ये ज़्यादा ऊपर निकल जाते हैं तो इस धागे से हम इसे नीचे खींच लेंगे। तो इस तरह हम एक अलग धागे से इसको अच्छे से लपेट लेंगे, और इसके चारों तरफ हमें पत्तियां लगानी है। तो एक पत्ती रखेंगे, पहले धागे से लपेट देंगे अच्छे से। अब ऐसे ही हम इसके चारों तरफ पत्तियां लगाते हुए चले जाएंगे, थोड़ा गैप देते हुए, और ये आराम से मुड़ जाते हैं। ये बहुत सॉफ्ट तार होता है, आप जो भी शेप इसको देना चाहते हैं दे सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि गोल पत्तियां, आप इसको जैसे गुलाब की पत्ती थोड़ी टेढ़ी होती हैं तो आप उस तरह भी इन्हें मोड़ सकते हैं, ये वैसे भी मुड़ जाती हैं।
और या किसी बोतल वगैरह पर रख के मोड़ लिए तो थोड़ी सी और उसकी शेप की भी हो जाती हैं। वो आपकी खुद की पसंद होती है कि आप किस तरह इन्हें बनाना चाहते हैं। तो मैंने एक फ्लावर में पांच पत्ती लगाई हैं और कुछ ही फ्लावर में मैंने चार पत्तियां भी लगाई हैं। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखो, और अगर आपका कोई कपड़ा ऊपर आ जाता है इसमें तो इसे आप इस तरह साइड में करके एडजस्ट कर दें और उसे फिर वापस कर दें, क्योंकि ये पत्तियां मैंने अभी बताया मनचाही शेप आप इन्हें दे सकते हैं। और बनने के बाद ये बहुत ही खूबसूरत फ्लावर लगते हैं, जैसे बिल्कुल मार्केट से आए हों। तो ये देखो मैंने दो बना लिए हैं, ऐसे ही मैं बनाऊंगी सारे जितने भी हैं ये। देखो ये इस कलर के मेरे पास पांच बने हैं और पांच ही बने हैं ये स्काई ब्लू और वाइट कलर के। अब बाकी पत्तियां बची हैं, पिंक भी मैं अभी आपको एक बना के दिखा देती हूँ। और मेरी घर में जो तब DIY साथ साथ चल रहे हैं, जो मैं घर सजाने के लिए चीज़ें बनाती रहती हूँ जब भी मुझे समय मिलता है, और घर की साफ-सफाई चल रही है, पौधों का काम भी चल रहा है। मतलब ये होता है कि दिन भर में मेरा जिस भी काम करने का मन करता है, जैसे अभी मुझे लग रहा है कि मुझे DIY बनाना है तो मैं बैठ के वो बनाने लगती हूँ। फिर ऐसा याद आ गया कि मुझे सफाई करनी है तो फिर सफाई करने लग जाऊँगी। मैं टाइम नहीं देखती कि मुझे अब ये करना है, जिस चीज़ का मेरा मूड होता है तो मैं उस काम को अपना, जैसे इस काम से बोर हो गई हूँ तो दूसरा काम कर लेती हूँ, उससे बोर हो गई हूँ तो ये बनाने लगती हूँ। तो ऐसे ही सब काम मिक्स होके चल रहे हैं। देखो ये पिंक कलर के भी कितने सुंदर फ्लावर बने हैं, लग रहे हैं ना बहुत प्यारे। तो ऐसे ही मैं सारे बना लूँगी। देखो जितनी भी पत्तियां थी सबसे मैंने फ्लावर बना लिए हैं। और अभी रात के नौ साढ़े नौ बज रहे हैं, खाना खा के मैं बनाने के लिए बैठ गई थी इनको थोड़ा थोड़ा सा घूमने के बाद। और अब मैं थोड़ा सा अपनी सेप को साफ़ करूँगी। और सेप साफ़ करने के बाद मैंने देखा कि नीचे वाले खाने में ना थोड़ा सा जंग लग गया था। तो मेरे पास एक छोटी सी सी थी सौ ग्राम वाले पेंट की, मैं गमलों पर करने के लिए लेके आई हूँ इसको, जो प्लास्टिक वाले गमले हैं उन पर करूँगी। तो अब जब मैंने इसका सामान निकाल रखा था, ये साइड वाला खाना है, इसमें जंग लग रहा था, तो मैंने सोचा एक छोटे ब्रश से इसमें कर देती हूँ, सामान बाद में लगा लूँगी। और डीप क्लीनिंग से आपका यही फ़ायदा होता है कि डीप क्लीनिंग से आपको पता लग जाता है कि क्या चीज़ ख़राब हो रही है और क्या सही हो रही है। अगर मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूँगी तो ये और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। तो इससे बेटर है कि मैं इस पर पेंट कर दूँ। और ये छोटे वाली डिब्बी फोर्टी रुपीज़ की आती है एक, अगर आपको भी कहीं नीड है तो आप ला के खुद इस तरह कर सकते हैं। ये दो दिन में सूख जाएगा, उसके बाद आप इसमें सामान लगा सकते हैं। और मैंने बहुत अच्छे से पेपर वगैरह बिछा रखा था, लेकिन कोई सीलन वगैरह से या कहीं से भी पता नहीं कैसे इसमें जंग लग गया, तो मैंने ये पूरी में इसमें पेंट अप्लाई कर दिया है। और ये ब्रुश भी मेरे पास दो थे, फेस पे जो मास्क लगाते हैं उसके वाला है, मैंने उसी से कर दिया है ये। और ये छोटे वाले डब्बे आप देख सकते हैं, हंड्रेड एम एल की है ये, चालीस रुपये की आती है। तो मेरे पास रेड कलर था तो मैंने रेड ही कलर ये सब पे कर दिया है।
अब हो गया है नेक्स्ट डे। नाश्ता पानी करने के बाद, काम वाम होने के बाद, सब कुछ रेनू के भी जाने के बाद मैं लग गई हूँ अपने रूम की अलमारी साफ़ करना है। सेव तो मैंने कर दी है उधर दोनों, और ये अलमारी इस कमरे में पुताई हुई थी तो सारा काम मतलब बाकी बेड और बेड की साइड टेबल ये सब चीज़ें तो साफ़ हो गई थी। ये अलमारी मैंने नहीं छेड़ी थी क्योंकि उस समय पे सारे काम एक साथ फैल जाते हैं फिर। तो आज नंबर है इस अलमारी को साफ़ करने का। और Diwali की सफाई का मतलब ही ये है कि घर का हर कोना साफ़ होना, तभी Diwali की सफाई सफाई सी लगती है। और मेरा ये पहले से ही नियम है, Diwali की जब मैं सफाई करती हूँ घर का कोई कोना ऐसा नहीं होता जिसको मैं साफ़ नहीं करती, चाहे मैं थोड़ा थोड़ा टाइम लेके करूँ। ऐसे ही मैं अपने काम को लेके चलती हूँ कि जैसे आज मैंने दोनों, रात मैंने दोनों सेव कर दी थी, आज मैंने ये वाली अलमारी पूरी क्लीन कर दी है, बाहर से भी इसको क्लीन कर दूंगी। सारे बेड क्लीन हो गए हैं मेरे, अब एक रूम का रह रहा है अभी। और उसके बाद मेरी किचन में मेरे को दो दिन लगेंगे क्योंकि किचन मैं एक दिन में नहीं कर सकती। किचन में बहुत सारा काम होता है और बहुत ज़्यादा अगर हबड़ धबड़ में करते हैं तो चीज़ें बहुत ज़्यादा टूट जाती हैं। मेरी किचन में काफ़ी सामान कांच का है, तो इसलिए मैं धीरे धीरे करती रहूँगी, थोड़ा थोड़ा काम। थोड़ा सा समय मैं DIY को देती हूँ, घर सजाने को, थोड़ा सा समय साफ़ सफाई को भी देती हूँ। और ऐसा नहीं है कि आराम भी, जब आदमी थक जाता है तो उसे थोड़ा सा आराम भी करना पड़ता है। और बीच बीच में मार्केट का काम भी होता रहता है क्योंकि मार्केट भी जाना पड़ता है, क्योंकि कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती रहती है, कुछ चीज़ों की अभी त्यौहार आ रहे हैं, करवा चौथ आ रही है, होली आ रही है, तो अभी मैं मार्केट गई थी, दीदी हर के लिए साड़ियाँ लेके आई हूँ क्योंकि मैं एक दीदी को होई पूज के देती हूँ और एक दीदी को करवा पूज के देती हूँ, तो ऐसे ही उनके लिए साड़ियाँ वगैरह लेके आई हूँ, उनकी चूड़ियाँ, तो वो सारी चीज़ें भी मेरी साथ साथ चलती हैं। ऐसा नहीं है कि भाई मैं पूरा एक काम कंप्लीट करके दूसरा छेड़ूंगी, लेकिन हाँ ऐसा है जैसे अब ये रूम की अलमारी मैंने आज छेड़ रखी है तो इसको मैं पूरा कंप्लीट कर दूंगी, इसमें कुछ नहीं छोड़ूंगी। जो काम शुरू किया है उसको ख़त्म कर दिया, नेक्स्ट डे के लिए फिर प्लान करूंगी कि नेक्स्ट डे मुझे क्या-क्या करना है। तो ऐसे ही सब चीज़ें साथ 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 चल रही हैं। और ये Diwali की सफाई ऐसी होती है कि सभी इस तरह ही करते हैं, थोड़ा-थोड़ा करके। और अगर सारे काम को हम ऐसा सोचें ना कि अभी नहीं कल करेंगे कल करेंगे, तो फिर वो काम ऐसा होता है कि हम त्योहारों पर इतने ज़्यादा बिजी हो जाते हैं और बीच में फिर भाई जब त्यौहार नज़दीक आता है तो थोड़ा सा ऐसा भी होता है कि कोई मिलने आ गया तो हम पता लगा कोई मिलना है और हमने पूरा घर छेड़ रखा है, उसमें सारा का सामान फैला पड़ा है, तो ना हम किसी से बात कर पाते हैं ना ठीक से तैयार हो पाते हैं। तो इसलिए ये काम मतलब मैं हमेशा ही कोशिश करती हूँ कि मैं धनतेरस वाले दिन से एक दो दिन पहले बिल्कुल फ्री हो जाऊं, जिससे मुझे मार्केट जाने के लिए भी समय मिल जाए, क्योंकि मार्केट थोड़ा बहुत सामान कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। और जैसे भाई आप अकेले होते हो, सभी काम आपको अकेले करना है, तो उसके लिए समय तो देखो चाहिए ही चाहिए। और फिर सारे काम की एक साथ अगर आप कोशिश करो कि सारे काम को मैं एक साथ कर लूँ, वो तो पॉसिबल होता नहीं। तो देखो मेरी अलमारियाँ ऊपर वाली और नीचे वाली सब बिल्कुल क्लीन हो गई हैं। अब इनका नंबर आ गया है बाहर से क्लीन होने का। तो मैं कोलिन ले आई हूँ और कपड़ा बिल्कुल बहुत ही अच्छे से, कि जो एक दो दाग इन पर लग गया था पुताई होने के बाद वो भी हटा दूँगी। और क्योंकि ये ऊपर वाली तो नी, नीचे वाली पे तो हाथ लग जाते हैं तो कोलिन लगा देती हूँ जब शीशा वगैरह साफ़ करती हूँ। ऊपर वाली इतनी जल्दी जल्दी नहीं करती हूँ मैं। इनका नंबर तो दस पंद्रह दिन में एक बार आता है। बहुत ज़्यादा गंदी भी नहीं होती क्योंकि छोटे बच्चे तो हैं नहीं घर में, तो इसलिए। लेकिन फिर भी आज मैं इसको बिल्कुल कंप्लीट कर दूँगी। और जहाँ थोड़ा बहुत इस पर कुछ लग रहा होगा, क्योंकि इस पर थोड़ा बहुत जो फेविकोल के अब पता लगता है, क्योंकि फेविकोल के जो दाग लगे हुए थे ना उनके ऊपर डस्ट आ गई है, तो अब कहीं कहीं एक दो दाग दिखाई देता है, तो वो सब मैं इसको अच्छे से क्लीन कर दूंगी और मेरा ये काम भी कंप्लीट हो जाएगा। मेरा बेडरूम बिल्कुल ओके हो गया है, इसमें कुछ काम नहीं बचा है क्लीनिंग के लिए। और बैठक के मैंने पर्दे भी क्लीन कर दिए हैं और लगा भी दिए हैं। चेंज करने का मूड था लेकिन अभी चेंज नहीं कर रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा कुछ और सोच रही हूँ, देखती हूँ कब चेंज करूँगी। और फ़िलहाल तो बस यही है। अभी धीरे धीरे मतलब और चार पाँच दिन में मेरी पूरा क्लीनिंग का काम कंप्लीट हो जाएगा। और बारिश ने तीन चार दिन से सब काम रोक दिया है क्योंकि जो मेरे गमले रह रहे थे वो अभी नहीं हुए हैं, क्योंकि बारिश इतनी ज़्यादा हो रही है और छत पे इतना पानी हो जाता है और वैसे ही वजन हो रहा है छत पे, तो इसलिए मैं ज़्यादा गमलों को हिलाती डुलाती नहीं, क्योंकि गिल्ले गमले होने के बाद अगर ज़्यादा हिलाऊंगी डुलाऊंगी ना उनको तो टूटने का डर लगा रहता है। तो इसलिए मैंने वो काम थोड़ा सा पोस्टपोन कर दिया कि जब दो तीन दिन धूप निकल जाएगी, गमले सूख जाएंगे, उसके बाद गमलों को पेंट करूँगी, क्योंकि गिल्ले गमलों पर ना कलर अच्छे से खिल के भी नहीं आता है, तो वो काम भी रुका हुआ है। तो इसलिए मैं सोचूं कि थोड़ी क्लीनिंग ही करती रहूँ साथ साथ, बस यही काम चलता रहेगा और थोड़ा सा DIY का बनाती रहती हूँ। और ये जो मैंने फ्लावर बनाए ना, तो इनका एक मैं बंच बनाऊंगी पूरा, देखती हूँ कहाँ लगाऊंगी, जो जहाँ भी लगाऊंगी वो आपको दिखाऊंगी। और जो मैंने मिरर आर्ट बनाया आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कर दिया कीजिए। लाइक करने से आपके मुझे पता लगता है कि हाँ आपको पसंद आ रही है। वैसे तो अगर पसंद आती है तो ही लाइक करें, कोई ज़बरदस्ती वाली बात नहीं है। और अगर आप मेरी और वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ mere channel को सब्सक्राइब कर लें, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो।
मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को राधे राधे। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और त्योहारों की तैयारियां करते रहिए। आने वाले त्योहारों की शुभकामनाएं अभी से आपको मेरी तरफ से।